हाई गाइस तरकाम बेक ट्लास्ट अफ्लाने मिया विद दाफुर शर्मा यो फ्रेंड एंट यहां पे हम वकुप करते है कि आज हम करने आरें पन्थ पोई पोई चीज लिख आउता है तो दो मेनिंग लिख आउता है तो दो मेनिंग से हिलता है जो मेनिंग वो खुछ सोच रहा है अधाइम व राइटिंग अधा अधा वीडर्स थेंग वाई लिख आउता है तो एक मेनिंग उनके दिवा में आप है तो यहां पे वर्ड्स के साथ खेला इस ओल अबूर पन पन है कि चीज गो हाईलाइट करते है तो पूंपूं सी चीज ह यह हमें वाउन एपनावलची टाम पन्सिखन स्नुर्ण में बवीडिक घ टाम पन्सिखन जान सहन पन्स एकिवा में है इस तो ओल जी तो ऊंई ही बहा दो मैंग अधा को टिंगत रिए पर गुल खोलगा एक तेशे वर्ड आ, जैसे वर्ड गुलीग नियुक हो गुली रहा जाए। यह ना जाए लिए। country so i am just an honest man who lives for the good of one is country come up to the next one that one is typically fun everywhere is life worth living it depends upon the leader what does it mean by this so yeah how it is sir aapne words ke sathe khenna शुरूगया तो जहाँ भी आपको ड़कता यह पोई वर्ट रहा है वो अपना मीनिंग अलेसे द्ना मेंगोशन कर रहा है इगो ट्राइए हिदन मीनिंग त्राइए हिदन में रिड़ दो हुआ पांग वगन समझना हो तो तो अम इसके दो मीनिंग पागो करेंगे हम गोगें इस फण इस अधर एक्स्टरनल दो जिते एक डर्णा मेनिंग दूसा एक्स्टरन मेनिंग तो दोनों को समय नहीं जरुँ जम पांग की बात करें तो हमें यहां पर वर्ड के मीनिंग के साथ conceptually clear करना है कि वर्ड क्या करना जाना है what the word trying to say to you तो लेटरे डिवाइस में हम बोलें पन जो वर्ड के साथ खेल लाओ जहां identify करना easy हो जाता है कि कहां पर क्या मीनिंग आ लाए तो this is the class for पन I hope this will help you to grab the name for more you need to watch life and share something in my eyes झाल झाल